धृतराष्ट्र जिस तरह पुत्र मोह में अंधा हो गया और अंधा होने के बाद महाभारत हो गया। बाल ठाकरे के सपनों को इन्होंने नष्ट कर दिया। हिंदुवादी जो छवि थी उसको समाप्त कर दिया। खगोलीय घटना, ज्योतिष की घटना जो है, इनके भविष्य को अलग नज़रिए से देखता है। हमने बहुत पहले इलेक्शन की जो भविष्यवाणी की थी, उसमें कहा था कि साढ़े तीन सौ सीटें आएँगी, बंगाल में आधे आधे के करीब हो जाएँगे। मैं आज उस रमल के, जो रमल ज्योतिषी है, रमल को बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन रमल की घटनाएँ, गणनाएँ परफेक्ट होती। उस आधार पर जिस दिन ठाकरे, ये एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना एकत्र हुई हैं, उस दिन शनि की दृष्टि रमल के अनुसार, वो दृष्टि थोड़े समय के लिए अच्छा तो है, लेकिन इसके बाद अच्छा नहीं। इस गठबंधन से जो ज्योतिषीय गणना है, सप्तम भाव से लोग यदि देखेंगे, ज्योतिष के सप्तम भाव से, तो ज्योतिषों को पता चल जाएगा कि ये सरकार अधिक दिनों तक नहीं चलने वाली। पुनः भाजपा गवर्नमेंट बना सकती है छह महीने के बाद, या चुनाव होगा। दोनों संभावनाएं, जो ज्योतिष गणना दोनों संभावनाओं को देख रही है। क्योंकि ज्योतिष एक नेत्र है, उस नेत्र से देखा जाता है। एक्यूरेट कोई भी ज्योतिषी नहीं बता
लेकिन आज की जो स्थिति है, जिस तरह से शनि के प्रभाव से वो मुख्यमंत्री बन रहे हैं उद्धव ठाकरे, तो क्या लगता है कि ये शनि किस मोड़ पर, किस एंगल पर इन्हें नुकसान करेगा?
सकता। शनि ही इनका अंत करेगा, इन्हीं का नहीं, एनसीपी को और कांग्रेस को।
जितने लोग गठबंधन में हैं उन सबों को सरकार बन लेने दो। कुछ दिन के बाद देखना कि महाराष्ट्र में की जनता इनको क्या कहती है। और छह महीना जिस तारीख को ये माने 26 की घटना है, 26 की घटना जो है, 26 और 27 को शनि और मंगल दोनों इस भाव में हैं कि इनको पतन के तरफ ले जाएंगे उद्धव ठाकरे को, और लोग उतना ही इनसे नफरत करने लगे। जो एक बाला साहेब जी का जो चिंतन रहा, उस चिंतन को इन्होंने नष्ट कर दिया। आने वाला वो तो वो है, अभी जो दो तीन महीने का समय है, ये हमारे नरेंद्र मोदी जी जो हैं उनके लिए भी अच्छा नहीं है। और लोग भले कुछ भी कहें, लेकिन मेरे समझ से ये भी अच्छा नहीं है। इनको बहुत इस समय संघर्ष का सामना करना पड़ेगा, मुसीबतें इन पर भी आएंगी।
तो ये इस समय देवेंद्र फडणवीस ने इस्तीफा दिया, अचानक शपथ ली, कि किस ग्रह का प्रभाव था, क्या लग रहा था आपको?
हम्म। वो तो एक अलग है, अलग विषय है देवेंद्र फडणवीस वाला, लेकिन ये जो अभी की जो घटना है वो मैं उस पर भी बताऊंगा, कभी प्रकाश डालूंगा, लेकिन अभी की बात जो है latest मैं तुमको बता दिया।
तो कितने दिन मान के चले हम इनकी सरकार?
छः महीना।
छः महीने। विरोध की संभावना किस चीज़ को लेकर के हो सकती है इनका, क्या ऐसा?
विरोध उनके पार्टी में ही विरोध होगा, शिवसेना में भी विरोध होगा,
अच्छा, शिवसेना के ही विरोध से ही सब गड़बड़ा जाएगा।
शिवसेना के विरोध से होगा। महत्वाकांक्षा, अधिक महत्वाकांक्षा तीनों के पास है, शरद पवार को भी है, कांग्रेस को भी है, और तो ये महत्वाकांक्षा सबकी महत्वाकांक्षा लेके डूबेगी। जैसे नाव में तीन को चढ़ा दो एक साथ, एक सांप को चढ़ा दो, एक ऊंट को चढ़ा दो, एक बंदर को चढ़ा दो, वो नाव साला डूबना ही है। तो वो स्थिति है। यहाँ सा-, सांप भी है, बंदर भी है और नेवला ये
ऊँट।
ऊंट भी है, तीनों के तीनों हैं, इसलिए एक से एक घाघ बढ़े हुए हैं, अपनी अपनी महत्वाकांक्षा में लेके डूबा।